हेलो फ्रेंड्स, मैं शंकर स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Shankar educational Adda में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं MA 1st semester geography, जो हमारा चतुर्थ प्रश्न पत्र है। क्या है, जो चौथा पेपर है उसके बारे में हम देखेंगे, यानी 4th paper, और लघु उत्तरीय प्रश्न को हम कवर करने वाले हैं। तो चलते हैं, देखते हैं कौन सा प्रश्न है। तो दोस्तों देखिए क्या है, नगरीय विकास की प्रमुख अवस्थाएं बताइए, या फिर आप कह सकते हो कि ग्रिफिथ टेलर ने नगरी, नगरों के विकास की कितनी अवस्थाएं बताई हैं, इसको हम क्या करते हैं, कवर करते हैं, और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है ना। तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं। देखिए दिया गया है उत्तर में कि आपका प्रसिद्ध भूगोलविद, भूगोलविद ग्रिफिथ टेलर ने नगरों के विकास की सात अवस्थाएं बताई हैं। कितना दोस्तों, सात अवस्थाएं बताई हैं। पहला क्या है, शैशव पूर्वावस्था, ठीक है ना। क्या है, शैशव पूर्वावस्था। इसमें होता क्या जरा देखिए, दिया गया है यह नगरीय विकास की प्रारंभिक अवस्था है, यानी दोस्तों इसमें जो होता है नगरीय विकास का प्रारंभिक अवस्था सबसे पहला यही होता है, ठीक है ना। आगे दिया गया है अधिवास में एक सड़क या गली होती है। इसमें क्या होता है, ऐसा मतलब क्षेत्र होता है जहाँ एक सड़क या गली होती है जिसके किनारे लोग बसे होते हैं, ठीक है ना। और यहाँ कुछ दुकानें या एक दो सामाजिक संस्थान भी मिल जाते हैं आपको देखने को, किसमें, शैशव पूर्वावस्था में, ठीक है ना। I hope इतना आपको समझ में आया होगा। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। दूसरा हमारा जो है शैशवावस्था, इसमें क्या होता है, नगर की विकास की यह दूसरी अवस्था होती है। इसमें जो होता है मुख्य सड़क या गली के समानांतर लंबवत सड़कों या गलियों का विकास होता है, ठीक है ना। फलतः जो है आपका गली सड़कों का एक जाल बन जाता है, मतलब इसमें ढेर सारी सड़कें गलियां मिल जाती हैं, एक जाल नुमा बन जाता है, ठीक है। और आगे कह रहा है मुख्य सड़कों और मोड़ों पर दुकानें विकसित हो जाती हैं। जहाँ मुख्य सड़कें रहेंगी या फिर जहाँ मोड़ वगैरह रहेगा वहाँ पे दो चार दुकानें आपकी विकसित हो जाती हैं, ठीक है ना। आगे देखते हैं बाल्यावस्था क्या होता है। देखिए इसमें दिया गया है कि यह अवस्था नगर की अवस्था है, यानी यह क्या है, नगर की अवस्था, नगर जिसमें नगर होते बनते हैं ना, उसकी अवस्था है। आगे कह रहा है इसी केंद्रीय भाग में चौक जैसा व्यापारिक केंद्र बन जाता है, यानी बाल्यावस्था में ही क्या होता है, इसके केंद्रीय भाग में जो होता है व्यापारिक केंद्र बन जाता है। I hope आपको वीडियो समझ में आ रही हो, और अगर दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, ठीक है। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला हमारा क्या है, किशोरावस्था। इसमें देखिए दिया गया है इसमें केंद्रीय भाग को इसमें जो है केंद्रीय भाग स्पष्ट हो जाता है। व्यापार के अतिरिक्त विभिन्न उद्योग, परिवहन संस्थान, शिक्षण शिक्षण प्रशिक्षण, दवा दारू आदि सेवा केंद्रों ना, मतलब किसके किसके सेवा केंद्र आपके, इसमें जो होता है केंद्रीय भाग स्पष्ट हो जाता है और व्यापार के अतिरिक्त क्या होता है, तमाम प्रकार के उद्योग धंधे हो जाते हैं, परिवहन संस्थान भी हो जाते हैं, ठीक है ना, शिक्षण संस्थान भी हो जाते हैं, दवा दारू की जो दुकानें होती हैं, सेवा केंद्र, वो सारी चीज़ें इसमें मिलने लगती है, आपको खुल जाती हैं। आगे कह रहा है नगरों, सेवा संस्थाओं आदि का विकास हो जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे दिया गया है नए नए मकान, सड़क आदि बनने लगते हैं। बाहर से लोग यहाँ आजीविका के लिए आने लगते हैं, यानी दूसरे दूसरे शहर से लोग यहाँ जो होते हैं आने लगते हैं बाहर से, ठीक है। कार्यों के अनुसार व्यापारिक, ठीक है, औद्योगिक, सामाजिक संस्थानों का अलग-अलग केंद्रों में विकास होने लगता है, ठीक है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और हाँ, अगर आप पीछे की वीडियो देखना चाहते हैं, जैसे फर्स्ट पेपर की वीडियो देखना चाहते हैं, सेकंड पेपर की वीडियो देखना चाहते हैं एमए की, थर्ड पेपर की वीडियो देखना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, उसको जा करके जरूर विजिट करें। इसमें आपको एमए के एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेंगी आप लोगों को, ठीक है। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है हमारा पांचवा अवस्था जो है, सात अवस्थाओं में बांटा गया था, जिसमें फिर चार कवर हो चुका। पांचवा क्या है आपका, प्रौढ़ा अवस्था, ठीक है ना। तो देखिए इसमें दिया क्या गया है, इसमें केवल व्यापार, उद्योग, परिवहन संस्थान आदि नहीं, बल्कि क्या होता है, समाज के विभिन्न वर्गों की बस्तियों का भी अलगाव हो जाता है। मतलब कहने का तात्पर्य है केवल व्यापारिक केंद्र, उद्योग और परिवहन केंद्र सब अलग-अलग नहीं होते हैं, बल्कि समाज के विभिन्न वर्गों और वर्गों की जो बस्तियां होती हैं वो अलग-अलग हो जाती हैं, ठीक है ना। उच्च, उसके बाद मध्यम, उच्च मध्यम, उसके बाद जो है निम्न श्रेणी के लोग या धनी लोग जो होते हैं, व्यापारी जो होते हैं, उद्योगपति जो होते हैं, वकील जो होते हैं, या फिर मध्यम वर्ग के जो हो जाते हैं, आपके जो मजदूर वगैरह होते हैं, ये सब अलग-अलग रहने लगते हैं, ठीक, इसमें प्रौढ़ा अवस्था में, ठीक है ना। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है, छठा हमारा उत्तर प्रौढ़ावस्था। क्या है, उत्तर प्रौढ़ावस्था। इसमें क्या होता है, देखिए दिया गया है, यह नगर की चरमावस्था होती है, ठीक है ना। इसमें विभिन्न प्रकार के व्यापारिक, औद्योगिक, सेवा प्रधान, प्रशासनिक एवं अधिवासी क्षेत्र अलग रहते हैं, ठीक है ना। इसमें तमाम प्रकार के क्षेत्र जो होते हैं अलग-अलग हो जाते हैं। नगर के स्वरूप परिसंचालन के लिए परिवहन मार्गों, गंदी बस्तियां, सेवा संस्थानों का सुधार, पुनः नियोजन होने लगता है, ठीक है ना, और पुनः नियोजन होने लगता है। मतलब भैया सब कुछ दुरुस्त करने के लिए, जो गंदी बस्तियां होती हैं उनको सफा करने के लिए, सेवा संस्थान बनाने के लिए और परिवहन मार्गों को बनाने के लिए, ठीक है ना, इन सब में सुधार होने लगते हैं, ठीक है। आगे कह रहा है जो कोलकाता है आपका, इस जैसे जो अधिकांश देश होते हैं महा मतलब महानगर की श्रेणी में आते हैं, मतलब ये सारे महानगर उत्तर प्रौढ़ अवस्था की श्रेणी में आ जाते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे।
सात सातवां जो हमारा आज का अंतिम जो है वो अवस्था है, तो देखते हैं, बढ़ते हैं इसमें। इसमें क्या दिया गया है, यह अवस्था नगरों की आ, क्या है, हरास उन्मुक्ता का जो है द्योतक है। जब आर्थिक सामाजिक विभिन्न प्रकार की समस्याओं को सुलझाने, गंदी बस्तियां, तंग रास्तों, पुराने ढहते भवनों का पुनरुद्धार करने में नगर असमर्थ रहता है, तब ऐसी अवस्था आ जाती है। कहने का तात्पर्य वृद्धावस्था क्या होता है, इसमें नगरों का ह्रास होता है, ठीक है ना। जब आर्थिक बस्तियां, जो आपका आर्थिक सामाजिक विभिन्न प्रकार की जो समस्याएं होती हैं, जैसे क्या क्या, गंदी बस्तियों को, तंग रास्तों, पुराने ढहते हुए मकानों आदि को पुनरुद्धार, मतलब उसको दोबारा से सही करने में जब कोई नगर असमर्थ रहता है, उसी को क्या बोलते हैं, तब वो क्या होता है आपका वृद्धावस्था के अंतर्गत कहलाती है। I hope आपको वीडियो पूरी तरीके से समझ में आई है। यदि समझ में आई है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें, और किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलते हैं, मिलते हैं।